Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको विजयादशमी दशहरा की कहानी सुनाने जा रही हूँ। एक बार पार्वती जी ने शिव जी से दशहरे के त्यौहार के फल के बारे में पूछा। शिव जी ने उत्तर दिया, आश्विन शुक्ल दशमी को सायकाल में तारा उदय होने के समय विजय नामक काल होता है, जो सब इच्छाओं को पूर्ण करने वाला होता है। इस दिन यदि श्रवण नक्षत्र का योग हो तो और भी शुभ होता है। भगवान रामचंद्र जी ने इसी विजय काल में लंका पर चढ़ाई करके रावण को परास्त किया था। इसी काल में शमी वृक्ष ने अर्जुन का गांडीव नामक धनुष धारण किया था। पार्वती जी बोली, शमी वृक्ष ने अर्जुन का धनुष कब और किस कारण धारण किया था? तब रामचंद्र जी ने कब और कैसी प्रिय वाणी कही थी, सो कृपा करके मुझे बतलाइए। शिव जी ने उत्तर दिया, दुर्योधन ने पांडवों को जुओं में पराजित कर बारह वर्ष का वनवास तथा तेरहवें वर्ष में अज्ञातवास की शर्त रखी थी। तेरहवें वर्ष यदि उनका पता लग जाएगा तो उन्हें पुनः बारह वर्ष का वनवास भोगना होगा। इसी अज्ञातवास में अर्जुन ने अपने गांडीव धनुष को शमी वृक्ष पर छुपाया था तथा स्वयं बृहद्रला के वेश में राजा विराट के पास नौकरी की थी। जब गोरक्षा के लिए विराट के पुत्र कुमार ने अर्जुन को अपने साथ लिया, तब अर्जुन ने शमी वृक्ष से अपना धनुष उठाकर शत्रुओं पर विजय प्राप्त की थी। विजयादशमी के दिन रामचंद्र जी ने लंका पर चढ़ाई करने के लिए प्रस्थान करते समय शमी वृक्ष ने रामचंद्र जी का विजय का उद्घोष किया था। विजय काल में शमी पूजन इसलिए होता है। इस बार युधिष्ठिर ने पूछने पर श्री कृष्ण ने उन्हें बताया कि विजयादशमी के दिन राजा को स्वयं अलंकृत होकर अपने दासों, हाथी, घोड़ों को सजाना चाहिए। उस दिन पुरोहित को साथ लेकर पूर्व दिशा में प्रस्थान करके दूसरे राजा की सीमा में प्रवेश करना चाहिए तथा वास्तु पूजा करके अष्ट दिग्पालों तथा पार्थ देवता की वैदिक मंत्रों से पूजा करनी चाहिए। शत्रु की मूर्ति अथवा पुतला बनाकर उसकी छाती में बाण मारना चाहिए। पुरोहित वेद मंत्रों का उच्चारण करे। ब्राह्मणों की पूजा करके हाथी, घोड़ा, अस्त्र शस्त्र का निरीक्षण करना चाहिए। जो राजा इस विधि से विजयदशमी पूजन करता है वह सदा अपने शत्रु पर विजय प्राप्त करता है। तो आज मैंने आप पे विजयदशमी की कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज़ मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह, धन्यवाद।